मैं पर्देसी हूँ पहली बार आया हूँ मैं पर्देसी हूँ पहली बार आया हूँ दर्शन करने मैया के दर बार आया हूँ पहली बार आया हूँ पहली बार आया हूँ मैं पर्देसी हूँ पहली बार आया हूँ ए लाल चुनरिया वाली बेटी ये तो बताओ मां के भवन जाने का रास्ता किधा से इधर से है या उधर से है सुनर भक्त पर देशी इतनी जल्दी है कैसी अर जरा भूम लो फिरिलो ब्रोनक देखो कटरा की जाओ तुम वह जाओ तेल पर चिठाटाओ धान मया का धरो एक जैकरा लगाओ चले भग तो किटोली संग तुम में न जाओ तुमे रासा देखा दू मेरे पिछ चले आओ यह दर्शन ये दर्योडी दर्शन पहला ही करो या तरा शुरू तुम जै माता दी कहें यहां तलक तोलाई बेटी आगे भी ले जाओ ना के मैं परदेशी हूँ पहली बार आया हूँ तर्शन करने मया के दर बार आया हूँ इतना शीतल जल यह कौन सा स्थान है बेटी यह पान गंगा पानी अमरित तमार होत तन मन पावन करो यहां इसना मथ मंदिर मिटी को करो आगे प्रस्थान चरे पातु का भुआई जानी महिमा जहां मैया जग कल्यान माफ करना मेरी भूल मैने माथे पे लगाई तेरे चरणों की धूल अरे यहां तलक दो लाई बेटी आगे भी ले जाओ ना मैं परदेसी हूँ पहली बार आया हूँ दर्शन करने मैया के दर बार आया हूँ झाले ना तलक दो लाई आगे प्रणी हूँ ये हम कहां आप पूछे ये कौन सीजेगा है बेटी ये है आद को बारी महिमा है इसके भारी गर्ब जुन वो गुपा है तठा है जिसके नारी धर चतीक जोगी मास मजिराहारी लेन मां की परिक्षा बात उसने विचारी और गुफा से निकल कर माता वैश्णो रानी उपर पावन गुफा में पिंडी रूप में प्रगठ हुई धन्य धन्य मेरी माता धन्य तेरी शक्ती मिलती पापों से मुप्ती करके तेरी भक्ती अर यहां तलक तो लाई बेटी आगे भी ले जाओ ना मैं परतेसी हूँ पहली बार आया हूँ दर्शन करने मैं आगे दर बार आया हूँ ओ मेरी मैया इतनी कचिन चराए ये कौन सा स्थान है बेटी देखो उच वो पहा और गहरी खाई जर चढ़ना तनहल के हाथी मत्थी की चढ़ाई तेरे मेड़े रसिते हैं पर जर नन्ठाई देखो सामने वो देखो सांच छत्य के दिखाई परदेशी यहां कुछ खालो पीलो फोड़ा आराम परलो बस पोड़ी यात्रा और रहे गरी है ऐसा लगता है मुझे को मुकामा गया माता वैशनों का निकट ही धामा गया अर यहां तलक तो लाई बेटी आगे भी ले जाओना मैं परदेशी हूं पहली वार आया हूं दर्शन करने मया के दरवार आया हूं मैं पहली वार आया हूं वाह क्या सुंदर नजारा है आखिर हम मा के भवन पहुची गए न ये बावन गुफा किधर है बेटी दिखो सामने गुफा है मया नानी का दुवारा मत वर्शन ने यहां रूप पिंडियों का धारा गुफा से बाहर आखर कंच के बिठाते हैं उनको हलवा पूरी और दर्शन लेकर आशिर्वात पाते हैं और लोगते समय भेरो दर्शन करने से ही याक्रा संपूर्ण मानी जाती हैं आज तुमने सरल पे उपकार कर दिया दामन खुशियों से आनंद से भर दिया भेज बुलावा अगले परस भी परदेसी को बुलाओ मान हर सालाओंगा जैसे इस बार आया हूँ मैं परदेसी ओ मैया मैं परदेसी परदेसी मैं परदेसी हूँ पहली वार आया हूँ दर्शन करने मैया के दर बार आया हूँ आया हूँ